क्या लड्डू गोपाल आपको कभी सपने में दिखे हैं जान लीजे ऐसा स्वपनाने के बाद जीवन में क्या आते हैं बदला नमश्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं सवपने शास्त्र में हर सपने का कुछ ना कुछ अर्थ बताया गया है और इन सपनों का हमारे जीवन में अच्छा बुरा सब देखने को मिलता है ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि एगर आप सपने में कभी लड्डू गोपाल को देखते हैं तो इसका असल जीवन में क्य चूणोतियों का संकेत होता है तो चलिए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं देखे-घ्वान क्रिष्ण के बाल रूप को सपने में देखने का अर्थ भी अलग ही होता है अगर आप सपने में देखें कि लड़ू गोपाल के साथ आप बाते कर रहे हैं तो यह सपना शुब माना जाता है। इस सपने का अर्थ होता है कि गोपाल जी के प्रतीय आपके दिल में सच्चा भगति भाग है। ऐसा सपना आने के सपना आने के बाद आपको जीवन में सही बदलाव लाने चाहिए अगर ऐसा सपना आप देखते हैं तो आपको अपनी संगती सुधाने चाहिए और धर्म कर्म के कारियों में हिस्सा लेना चाहिए वह ये सपना शुब संकेत तक नहीं माना जाता है जी हाँ यदि आप सपने में लड़ू गोपाल को गुस्से में देख रहे हैं तो ये शुब नहीं है इसका आर्थ है कि आपके जीवन में कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है जो सही नहीं है इसलिए ऐसा सपना आने के बाद आपको सापधान होना जरूरी है इसके साथ सपने में अगर आप लड़ू को पालने में देखते हैं तो सपना अच्छा माना जाता है इस सपने कार थे कि आपको कोई खुशकबरी निकर भविश्य में मिल सकती है इसके साथ ही आपके भटके अटके हुए काम जो है इस सपने के आने के बाद पूरे हो सकते हैं फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए रहिए नेक्साइन स्पीच्वल तरत के लिए धन्यवाद